नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News और मैं हूं यति आपके साथ। पटना में G-20 की बैठक कल से आयोजित की गई है, जहां तमाम 28 देशों से 173 प्रतिनिधि आए हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये आता है लोगों के मन में कि आखिर ये G-20 है क्या और ये क्यों, क्यों आयोजित किया गया है पटना में और इसके तहत काम क्या-क्या होता है। तो इसी मुद्दे पर विशेष जानकारी हमारे न्यूज़ रूम में हमारे सहयोगी चंद्रमोहन है, वो देंगे। चंद्रमोहन, कल से पटना में G-20 की बैठक आयोजित की गई है, तो लोगों को आप बताइए कि आखिर ये G-20 है क्या, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जिनको पता नहीं है कि G-20 आखिर है क्या।
देखिए, वैश्विक अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए यूरोपियन यूनियन और 19 देशों का एक संगठन बनाया गया था। 1999 में ये संगठन बना था और आपस में कैसे अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करना है, इसके लिए इस संगठन का निर्माण हुआ था। तब से हर साल इस सम्मेलन में सभी 20 देशों के प्रतिनिधि जुटते हैं और आपस में कैसे वैश्विक अर्थव्यवस्था को बढ़ाना है, कैसे अपने अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करना है, क्या भागीदारी हो रही है अन्य देशों की जो इस संगठन में शामिल हैं। तो ऐसे करके अर्थव्यवस्था को ही फोकस करते हुए एक संगठन तैयार किया गया था और इसका सबसे पहला सम्मेलन जर्मनी के बर्लिन में हुआ था। उन्नीस, उन्नीस सौ निन्यानवे में ही हुआ था, पहला सम्मेलन था वो। और तब से हर साल इसमें जो 19 देश शामिल है, सबके प्रतिनिधि आते हैं, सम्मेलन करते हैं, आपस में चर्चा करते हैं और कैसे उनका अर्थव्यवस्था उनके देश में सुदृढ़ है, कैसे अन्य देशों से समन्वय बनाकर और इसे बेहतर किया जा सकता है, इस पर चर्चा होती है।
आखिर ये काम किस तरीके से करता है, G-20 के अंदर काम क्या-क्या होते हैं, ये बताइए।
देखिए, इसमें ऑस्ट्रेलिया, भारत, इंडोनेशिया समेत सभी देश के माने प्रतिनिधि हैं, सभी देश के लोग शामिल हैं। इसमें ये नहीं है कि इस 20 के अलावा अन्य नहीं आ सकते, इस 20 के अलावा भी बहुत सारे लोग आते हैं जो इसमें रुचि रखते हैं, जो ये समझना चाहते हैं कि आखिर अर्थव्यवस्था को कैसे सुदृढ़ करना है, जो जीडीपी है उसको कैसे बढ़ाना है, जीडीपी में आपकी क्या भागीदारी है, इन सब विषयों पर चर्चा होती है। और इसके कई कैटेगरी बांटे गए हैं, जैसे हम लोग G-20 के कहते हैं, एल ट्वेंटी भी है, बी ट्वेंटी भी है। तो अलग-अलग समूह बनाकर अलग-अलग प्रतिनिधि, अलग-अलग देशों के प्रतिनिधि इसमें बैठते हैं और अपने देशों में जो वो लोग कर रहे हैं, उनके देश में जो हो रहा है उसके बारे में अन्य देशों को बताते हैं। अन्य देश के जो प्रतिनिधि हैं वो अपने देश में हो रहे वैश्विक अर्थव्यवस्था को लेकर चर्चा करते हैं, क्या बेहतर कर सकते हैं। अर्थव्यवस्था में केवल अर्थव्यवस्था शामिल नहीं है, यहाँ के वो लोकल विषयों पर भी फोकस करते हैं कि कैसे। अब देखिए, इस बार भारत इसका अध्यक्षता कर रहा है तो भारत के कई राज्यों में इस तरह का सम्मेलन हो रहा है।
अध्यक्षता करेगा जी।
पटना में भी हो रहा है, यूपी में भी, राजधानी पटना में भी हो रहा है, लखनऊ में भी हो रहा है, यानी बिहार, उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों में इस तरह का सम्मेलन हो रहा है और इसमें सभी प्रतिनिधि शामिल हैं। हमारे यहाँ तो 28 देशों के प्रतिनिधि आए हैं, तो जगह-जगह पर जाने की तैयारी है। जैसे अब होटल में चर्चा हो रही है तो फिर बाहर जा सकते हैं, वो देख सकते हैं कि ये यहाँ पे कैसे बिहार का अर्थव्यवस्था अच्छा है। वो बिहार के नज़रिए से नहीं देखते हैं, भारत के नज़रिए से देखते हैं कि बिहार अगर राज्य है तो कैसे यहाँ पे उसका अर्थव्यवस्था सुदृढ़ हो रहा है, कैसे इस पर हम लोग और अच्छा कर सकते हैं, यहाँ से सीखने के बाद वो अपने देश में जाकर क्या इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी ली जाती है। यहाँ के कामगार कैसे काम करते हैं, उनका दैनिक मजदूरी क्या है, महिलाओं की इसमें क्या भागीदारी है, इन सब विषयों पर फोकस होता है और यहाँ से तुलना करते हैं। अगर यहाँ कुछ कमी है तो अपना वो बताते हैं, मंतव्य रखते हैं, बताते हैं कि ऐसे इसको बेहतर किया जा सकता है। फिर वहाँ उनके देशों में कमी होती है तो यहाँ से सीख कर जाते हैं, वहाँ बेहतर करने की कोशिश करते हैं। यानी ये आदान प्रदान है, आपस में लोग सीखते हैं, समझते हैं कैसे एक दूसरे का मदद करना है, इस पर फोकस करते हैं।
चंद्रमोहन, हम ये भी जानना चाहेंगे कि पटना में कल जो एक सौ तिहत्तर प्रतिनिधियां आए हैं 28 देशों से, उनकी व्यवस्था को लेकर क्या कुछ तैयारी थी यहाँ पर बिहार में?
देखिए, स्वागत भव्य किया गया था, होटल में रहने वगैरह की व्यवस्था की गई थी। एक प्रोटोकॉल भी है कि वो लोग अगर आते हैं हमारे देश में तो इस बार का थीम भी हमारा बहुत शानदार है, वसुधैव कुटुंबकम। इस बार हमारा इस G-20 की अध्यक्षता करते हुए एक बड़ा संदेश दे रहा है कि जो भारत पहले से ही हम लोग कहते थे कि अतिथि हमारे लिए सर्वमान्य है, भगवान है, हम लोग पहले से ही मानते हैं, लेकिन इस बार जो हम लोग G-20 में जो हम, हम लोग का थीम है वो है वसुधैव कुटुंबकम, यानी हम पूरे विश्व को अपना परिवार मानते हुए विश्व का कल्याण के लिए इस तरह का हम लोग सम्मेलन कर रहे हैं।
अतिथि देवो भव जी।
इससे वैश्विक फायदा होने वाला है, यानी इससे विश्व को लाभ मिलने वाला है, जितने देश हैं सबको लाभ मिलने वाला है।
धन्यवाद चंद्रमोहन। तो ये हमा-, हमारे सहयोगी चंद्रमोहन थे जिन्होंने G-20 है क्या और ये किस तरीके से काम करता है इस पर जानकारी दी। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। बिहार झारखंड की ताज़ा तरीन खबरों को देखते रहने के लिए आप बने रहें Darsh News के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही खबरें आप तक तेज़ी से पहुंचें इसके लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और अब हम Facebook, Instagram और Twitter पर भी उपलब्ध हैं, तो आप हमारे पेज को वहां फॉलो करें। साथ ही आपको हमारी खबरें कैसी लगती हैं आप हमें कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।